सो गाइस अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको ये चीज़ पता ही होगी, आप जो भी वीडियो youtube पर अपलोड करते हैं, चाहे वो short video हो या लॉन्ग वीडियो हो, जो भी वीडियो आप अपलोड करते हैं तो वीडियो की क्वालिटी कम होती है। वीडियो की क्वालिटी कम इसलिए होती है क्योंकि आपकी वीडियो को youtube अलग अलग फॉर्मेट में क्रिएट करता है। Suppose H D H D, full H D, four K, इस तरीके से आपकी वीडियो के फॉर्मेट को वो अलग अलग क्रिएट करता है ताकि जो भी ऑडियंस आपकी वीडियो देखे, अगर उसके पास ज़्यादा डाटा नहीं है तो भी उसको वीडियो देखने में कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए आपकी वीडियो की क्वालिटी कम की जाती है। लेकिन यार आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप एक youtube shorts क्रिएटर है, इतनी मेहनत से आप एक वीडियो क्रिएट करते हैं, लेकिन जब आप अपना वीडियो youtube shorts पर अपलोड करते हैं तो वीडियो की क्वालिटी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। और गाइस आप अपनी वीडियो की क्वालिटी को कम करना नहीं चाहते, वीडियो की क्वालिटी एकदम अच्छी रखना चाहते हैं, तो गाइस ये वीडियो आपके लिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपनी वीडियो की क्वालिटी को हाई कर सकते हैं और वीडियो अपलोड हो जाने के बाद आपकी वीडियो की क्वालिटी डिक्रीज नहीं होगी, यानी वीडियो की क्वालिटी कम नहीं होगी। जो भी ऑडियंस आपकी वीडियो को देखेगी उसको आपका वीडियो हाई क्वालिटी में दिखाया जाएगा। अब यार ये कौन सी ट्रिक है, कैसे आपको अपनी वीडियो पर अप्लाई करना है, वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में पता चल जाएगी। तो गाइस इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहना। मैं आपके लिए youtube से रिलेटेड वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो, मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस अगर आप एक youtube shorts क्रिएटर हैं और आप अपनी वीडियो की क्वालिटी को कम करना नहीं चाहते हैं तो सबसे पहले आपको ये चीज़ चेक करना पड़ेगी कि आप अपने वीडियो को एक्सपोर्ट कैसे करते हैं। यहाँ पर मैं एडिटिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। बस मैं आपको सिखाऊंगा काइन मास्टर में आप अपने वीडियो को एक्सपोर्ट कैसे करेंगे, फिर मैं आपको बताऊंगा आप अपने वीडियो को अपलोड कैसे करेंगे ताकि आपकी वीडियो की क्वालिटी कम ना हो।
सो गाइस काइन मास्टर ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक डेमो वीडियो ऐड किया है। आप यहाँ पर जो वीडियो एडिट करने वाले हैं उसको यहाँ पर ऐड कर देना, ठीक है। सबसे पहले आपको एक बात ध्यान रखना है, आपकी वीडियो की क्वालिटी 1080 पिक्सल की होना चाहिए। मतलब आप जो भी वीडियो रिकॉर्ड करें या जो भी वीडियो शूट करें उसकी क्वालिटी 1080 पिक्सल होना चाहिए। उसके बाद गाइस आपको अपनी वीडियो को काइन मास्टर में ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद आपको इस वीडियो को एक्सपोर्ट करना है। तो गाइस यहाँ पर मैं अपने वीडियो को एक्सपोर्ट करता हूँ। आप देख सकते हैं इस तरह की सेटिंग आपके सामने ओपन हो जाएगी। सो गाइस यहाँ पर सबसे पहले आपको ध्यान रखना है आपकी वीडियो की क्वालिटी 1080 पिक्सल आपको रखना है। अगर इससे हाईएस्ट है, जैसे कि मेरे इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर हाईएस्ट शो हो रहा है, तो मैं इसको सिलेक्ट करूंगा। अगर आपके इसमें सबसे हाईएस्ट वाला ऑप्शन शो नहीं होता है तो आपको कम से कम 1080 पिक्सल पर अपने वीडियो को एक्सपोर्ट करना है। दूसरी बात आपको यहाँ पर यह ध्यान रखना है, आपको अपनी वीडियो का फ्रेम रेट 60 रखना है। यहाँ पर अभी 30 शो हो रहा है क्योंकि ये काइन मास्टर का सबसे ओल्ड वर्जन है। तो गाइस अगर आपके पास काइन मास्टर है और वहाँ पर फ्रेम रेट शो हो रहा है 60, तो गाइस आपको 60 ही सिलेक्ट करना है। अगर 60 सिलेक्ट नहीं होता है तो ही फिर आपको 30 सिलेक्ट करना है। अब गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दिखाई देगा बिटरेट का ऑप्शन। तो गाइस यहाँ पर आपको एक छोटा सा डॉट दिखाई दे रहा है, इसको यहाँ पर आपको थोड़ा सा आगे की ओर लेकर आना है और इसको कम से कम यहाँ पर 30 सिलेक्ट कर देना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इसको 30 पर सेट कर देता हूँ। इस तरीके से आप अपनी वीडियो की पूरी सेटिंग करेंगे, उसके बाद आप अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट पर क्लिक करके एक्सपोर्ट कर लेंगे। आप देख सकते हैं कुछ ही सेकंड में मेरा वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगा और इसकी क्वालिटी काफ़ी हाई हो चुकी है।
तो गाइस ये तो था हमारा पहला स्टेप जहां पर हमने देखा आप अपनी वीडियो को हाई क्वालिटी में कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। वीडियो हमारा एक्सपोर्ट हो चुका है। अब आता है हमारा step number two. So guys अब आप अपनी short video को बिना क्वालिटी कम किए कैसे youtube पर अपलोड करेंगे। सबसे पहले आपको youtube एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद नीचे आपको दिखाई देगा प्लस आइकन, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कई सारे लोग एक गलती करते हैं, अपनी वीडियो को क्रिएट ए शॉर्ट से अपलोड करते हैं, गैलरी से जाकर आप अपने वीडियो को वहां से अपलोड कर देते हैं। तो यार ये आपकी सबसे बड़ी गलती है। अगर आप यहां से अपने वीडियो को अपलोड करते हैं तो यार आपकी वीडियो अपलोड हो जाने के बाद आसानी से आपकी वीडियो की क्वालिटी गिर जाती है। तो गाइस यहाँ पर आपको अपनी वीडियो को अपलोड कैसे करना है, अपलोड ए वीडियो पर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं सेकेंड नंबर पर आपको दिखाई दे रहा है, वहां पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका वीडियो जो भी टॉपिक पर आपने क्रिएट किया है वो सारी चीजें आप डाल देना और अपने वीडियो को अपलोड कर देना। बस इस तरीके से आप अपनी वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। सो गाइस ये दोनों स्टेप अगर आप अपनी वीडियो पर अप्लाई करते हैं तो आपकी वीडियो की क्वालिटी डिक्रीज नहीं होगी और इस तरीके से आप अपनी youtube short video को हाई क्वालिटी में youtube shorts पर अपलोड कर सकते हैं। सो गाइस मैं उम्मीद करता हूं आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करें। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में।